हेलो गाइस, इस वीडियो में मैं सॉल्व करूंगा आपका एक और बहुत ही बेसिक डाउट। ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स को बहुत परेशान करता है कई बार कि जो कंपाउंड्स के अंदर पॉजिटिव चार्ज आता है और जो नेगेटिव चार्ज आता है वो एग्जैक्टली क्या इंडिकेट करता है और ये कब आता है और इसका क्या सिग्निफिकेंस है। तो आइए इस बात को जानते हैं। आइए देखते हैं पहला एग्जाम्पल। पहले एग्जाम्पल में अपने पास मिथेनॉल है और सामने H plus है। तो सबसे पहले हम H plus को एनालाइज करते हैं कि इस पॉजिटिव चार्ज का मतलब क्या है। जैसे कि सभी लोग जानते हैं कि पॉजिटिव चार्ज जो है इसका मतलब होता है deficiency. Positive charge means deficiency. अब किस चीज़ की डेफिशिएंसी? ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन्स की डेफिशिएंसी। तो H plus का मतलब है कि हाइड्रोजन का जो एकमात्र इलेक्ट्रॉन उसके पास था वो भी उससे छीन लिया गया है। यानी H plus का मतलब बेचारा ठुल्लू है, इसके पास एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, let us से ये O के पास लोन पेयर है, O के पास पार्शियल नेगेटिव चार्ज है because of more electron negativity. तो ये O अपना इलेक्ट्रॉन H plus को देता है, इस दुखियारे की हेल्प करता है। जैसे ये करेगा यहाँ बन जाएगा C H three O H two positive. अब इसने इलेक्ट्रॉन दिया तो O पे पॉजिटिव चार्ज आया, पर इसका रियल मीनिंग आपको समझ में आना चाहिए। अब देखिए O के पास टोटल इलेक्ट्रॉन्स हैं आठ, लेकिन खुद के वैलेंस इलेक्ट्रॉन O के पास कितने होते हैं? छः होते हैं। अब जो ये लोन पेयर है, ये जब इसने H plus के साथ शेयर किया तो ये लोन पेयर क्या बन गया? बॉन्ड पेयर बन गया। यानी अब ये दो इलेक्ट्रॉन शेयर्ड हैं, पहले दोनों इलेक्ट्रॉन O के हिस्से में ही थे, तो यानी अब O के हिस्से में इलेक्ट्रॉन दो की बजाय कितने रह गए इस बॉन्ड में? एक ही रह गया। तो ये एक इलेक्ट्रॉन जो यहाँ पे इसका कम हुआ है उसकी वजह से इस पे पॉजिटिव चार्ज आया है। नहीं तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स अगर यहाँ पे O के देखें तो वो तो यहाँ पे भी आठ हैं और यहाँ पे भी आठ हैं। यानी जो चार्ज आता है, जो पॉजिटिव चार्ज आता है या जो नेगेटिव चार्ज आता है, उसकी वजह टोटल इलेक्ट्रॉन्स के कम होना या ज़्यादा होना नहीं होती, उसकी वजह होती है खुद के जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, खुद के जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनका बढ़ना या घटना, उससे एक्चुअली चार्ज आता है। इस केस में O के जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो छः की बजाय बेचारे के कितने रह गए? पाँच रह गए। ओके, क्योंकि यहाँ पे उसने एक इलेक्ट्रॉन पेयर, एक लोन पेयर अपना क्या कर लिया? शेयर कर लिया। तो इस कारण खुद के हिस्से के इलेक्ट्रॉन रह गए पाँच, इसलिए प्लस चार्ज आया। तो यहाँ पे O की ऑक्टेट जो है, that octet is complete, but still इसके ऊपर चार्ज पॉजिटिव है। ओके, आइए अगले एग्जाम्पल की बात करते हैं। सबसे पहले C plus की बात करते हैं। जैसे कि आपको पता है कार्बन एटम चार बॉन्ड बनाता है। यहाँ कार्बन एटम ने तीन ही बॉन्ड बनाए हैं और पॉजिटिव चार्ज इसके ऊपर है, यानी इस बेचारे कार्बन की ऑक्टेट जो है वो क्या है? इनकम्प्लीट है।
अब देखिए टोटल इलेक्ट्रॉन्स इसके पास होने चाहिए थे आठ, और अगर आप काउंट करेंगे तो यहाँ मिलेंगे आपको छः इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि यहाँ पे तीन ही बॉन्ड बनाए हैं। इस बेसिस पे इसके पास तो प्लस टू चार्ज होना चाहिए था, पर जैसा कि मैंने बताया टोटल इलेक्ट्रॉन्स पे चार्ज डिपेंड नहीं करता, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स के रिलेटिवली कितना इलेक्ट्रॉन बढ़ा या घटा उस पर डिपेंड करता है। तो कार्बन एटम के वैलेंस इलेक्ट्रॉन खुद के कितने होते हैं? चार होते हैं। तीन बॉन्ड्स में उसको कितने इलेक्ट्रॉन मिल गए? तीन इलेक्ट्रॉन्स मिल गए जो उसने शेयर किए हैं। बचा कितना? एक इलेक्ट्रॉन। तो उस एक इलेक्ट्रॉन की कमी की वजह से सी पे क्या आया है? Plus charge. अब मान लीजिए रेजोनेंस करता है, ये लोन पेयर और पॉजिटिव चार्ज आपस में अट्रैक्शन करते हैं, तो यहाँ पे लेटेस्ट से बॉन्ड बनता है, इस कारण ओ पे प्लस आएगा। तो रीज़न आपको क्लियर होना चाहिए कि प्लस क्यों आया। ये प्लस इस वजह से नहीं आया है कि इसकी ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, इसकी ऑक्टेट कंप्लीट है। ये इस वजह से आया है कि लोन पेयर जो है वो अब शेयर्ड पेयर बन गया, यानी जो इलेक्ट्रॉन ओ के हिस्से के थे वो अब कार्बन के साथ शेयर हो गए हैं। आइए देखते हैं एक और एग्जाम्पल। इस एग्जाम्पल में हमने लिया है आर ओ एच और सामने एन एच टू नेगेटिव। सबसे पहले एन एच टू नेगेटिव का मीनिंग हमको समझना है। तो देखिए एन जो होता है इसके पास जनरली कितना लोन पेयर होता है? एक लोन पेयर होता है। अब यहाँ पे एन ने कितने बॉन्ड बनाए हैं? दो बॉन्ड बनाए हैं, लेकिन नेगेटिव चार्ज का मतलब इसका, इसके पास एक और लोन पेयर होगा, यानी इसकी ऑक्टेट कंप्लीट है पर इसने एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा ले लिया। तो नेगेटिव चार्ज से लोन पेयर बढ़ जाता है और पॉजिटिव चार्ज से लोन पेयर कम हो जाता है। अब ये नेगेटिव चार्ज अगर H को इलेक्ट्रॉन देता है तो यहाँ बॉन्ड बनता है और ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, जिससे बन जाता है आर ओ नेगेटिव। तो आप समझ सकते हैं कि आर ओ नेगेटिव क्यों बना, क्योंकि ये जो बॉन्ड पेयर था अब ये ओ के हिस्से में चला गया और क्या बन गया? लोन पेयर। तो ओ को एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन मिला जिसकी वजह से इस पे नेगेटिव चार्ज आया। सो गाइस ओवरऑल आपने समझा कि जो चार्ज आता है एटम्स के ऊपर वो टोटल नहीं, वो डिपेंड करता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स पे, और वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, वैलेंस इलेक्ट्रॉन अगर इंक्रीज हो जाते हैं तो ऐसे केस में नेगेटिव चार्ज आता है, और अगर वो डिक्रीज हो जाते हैं तो ऐसे केस में पॉजिटिव चार्ज आता है। ओके गाइस, आई होप इस वीडियो से आपको अपनी कंफ्यूजन बिल्कुल आपने क्लियर कर ली होगी, और अगर आपको हमारे वीडियो से बहुत हेल्प मिल रही है सो गाइस प्लीज़ एक फेवर कीजिए, जो हमारा एनी टाइम पढ़ाई अकेडमी का फेसबुक पेज है उसको आप ज़रूर लाइक करें, उसको फॉलो कीजिए और एक ऑनेस्ट रेटिंग ज़रूर दें ताकि हम ज़्यादा बड़ी ऑडियंस तक पहुँच सकें। Okay guys, thank you.